नमस्कार दोस्तों, आपने कई बार सुना होगा कि सांप और नेवले की कभी भी नहीं बनी है और ना ही बनेगी। जैसे ही दोनों एक दूसरे के सामने आते हैं, वो लड़ाई करने पर उतारू हो जाते हैं। इस लड़ाई में अक्सर देखा जाता है कि नेवला सांप को मार देता है, लेकिन इस लड़ाई में कभी सांप का पलड़ा भारी होता है तो कभी नेवले का। इस दौरान दोनों ही लहूलुहान हो जाते हैं। आपको बता दें, भारत में पाए जाने वाले भूरे नेवले पर सांप के जहर का असर भी कम होता है, लेकिन यह भी माना जाता है कि इस खूनी लड़ाई के बाद ज़्यादातर नेवले खुद ही मर जाते हैं, क्योंकि सांप के जहर का असर उन पर कुछ समय बाद ही होता है, पर ऐसा बहुत ही कम होता है। तो चलिए जानते हैं ऐसा क्यों होता है। दोस्तों, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साइड में बेल आइकन दिख रहा होगा और उसको भी क्लिक कर लें। और दोस्तों, वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन बढ़ाएं और वीडियो को शेयर भी कर दें। सांप वैसे फुर्तीला होता है, लेकिन नेवला बहुत अधिक चपलता और फुर्ती के साथ सांप के साथ लड़ता है और पूरा प्रयास करता है कि सांप उसे डस ना पाए। उसका यही फुर्तीलापन उसे सांप के जहर से बचाता है। इस युद्ध में सांप ने नेवले को डस भी लिया तो भी नेवले पर उसका असर नहीं होता है, क्योंकि नेवले के पास विशेष एसिटिलकोलिन रिफ्लेक्स होते हैं जो सांप के जहर जिसमें न्यूरोटॉक्सिन होते हैं, जो सांप के जहर के लिए प्रतिरक्षित होते हैं। यह रिसेप्टर की ढाल इसके उत्परिवर्तित डीएनए के कारण बन जाती है। नेवले का डीएनए अल्फा और बीटा ब्लॉकर्स प्रस्तुत करता है और जो जहर के रिसेप्टर्स के साथ बदले में अप्रभावी होता है। इस वजह से नेवले की जान अधिकांशतः बच जाती है। दोस्तों, क्या आपको नेवले और सांप की लड़ाई अच्छी लगती है? आप हमारे कमेंट बॉक्स में यस या नो लिखकर जवाब दें। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।